हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ प्याज के परांठों की रेसिपी, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, पूरा वॉच कीजिएगा। तो परांठे बनाने के लिए हमें सबसे पहले आटा गूंथ लेना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप आटा और उसमें मैंने डाल दिया है लगभग दो चम्मच बेसन। बेसन से परांठे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। अगर आप इन्हें सफ़र में भी ले जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं, ये बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे। और इसी के साथ मैंने इसमें एक चम्मच घी भी डाल दिया है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसमें घी की जगह ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में मैंने इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी और नमक भी ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, कस्तूरी मेथी से परांठों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम आटा को गूंथ लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरी आपसे एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी ये प्याज के परांठों की रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, ये परांठों की रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और इसी के साथ यहाँ पर आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप आटा लगाए तो इसे सॉफ्ट ही लगाना है, क्योंकि परांठों के लिए हमेशा सॉफ्ट आटा ही चाहिए होता है। और अगर हम आटा को टाइट गूंथ देते हैं तो जो हमारे परांठे हैं वो बेलते वक्त फट जाते हैं, वो अच्छे से नहीं बनेंगे। तो गाइज़, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे कुछ ही देर में आटा अच्छे से गूंथ लिया है और अभी हम इसे ढककर पाँच मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। जब तक हमने आटे को रेस्ट के लिए रखा है तब तक हम यहाँ पे परांठों में भरने के लिए फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो प्याज लिए हैं और इसको हमें बिल्कुल बारीक बारीक ही कट करना है। प्याज के परांठों के लिए प्याज को कभी भी चॉपर में चॉप नहीं करना है फ्रेंड्स, ये बात आप ध्यान रखिएगा। इससे प्याज पानी छोड़ देंगे और परांठे हमारे अच्छे नहीं बनेंगे, गीले हो जाएंगे, जिससे कि वो फटने लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे कुछ ही देर में दोनों प्याज को बारीक बारीक कट कर लिया है और अभी मैंने इसमें डाल दिया है कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। इसी के साथ अभी हम इसमें ऐड कर देते हैं सारे मसाले। तो मैंने इसमें आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच साबुत जीरा, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच चाट मसाला और लास्ट में आधी चम्मच नमक ऐड कर दिया है। और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बहुत ही ज़रूरी बात जो आपको ध्यान देनी है, तो गाइस जब भी आप परांठे बनाएं तो उसमें नमक पहले बिल्कुल भी ऐड मत करिएगा। जब आपको परांठे बनाने हो उसी टाइम ही नमक डालिएगा, क्योंकि अगर आप इसमें पहले ही नमक ऐड कर देंगे तो जो हमारे प्याज है वो पानी छोड़ देंगे और परांठे हमारे बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि फिलिंग हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और अभी मैंने लिया है आटा और इसकी हम फटाफट लोइयां बनाकर तैयार कर लेते हैं।
और परांठों के लिए लोई को हमें नॉर्मल रोटी के साइज़ से थोड़ा बड़ा ही रखना है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे लिया है एक चकला और उस पर मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा सूखा आटा, जिससे कि जो हमारा परांठा है वो चकला पे चिपके ना। और जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हमें लोई के बीच में थोड़ा सा गड्ढा करना है, जिससे कि इसमें हम फिलिंग भर सके और इसे दबा कर बंद कर देना है। और फिर इसे थोड़ा-थोड़ा हाथ से ही फैला लेना है। उसके बाद हम इसे बेलन से बेल लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इसे हल्के हाथों से ही बेलिएगा, ज़्यादा दबाव नहीं लगाना है, वरना परांठे फट भी सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सिर्फ कुछ ही मिनटों में ये परांठा बनाकर रेडी कर लिया है। इसी तरह मैं आपको एक और परांठा बेल कर दिखा देती हूँ। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, फिर से मैंने इसमें बीच में गड्ढा कर लिया है और अभी मैंने इसमें डाल दी है प्याज की फिलिंग और इसे अंदर की ओर दबाते हुए हम इसे अच्छे से बंद कर देंगे और इसे फिर से हाथों की मदद से बेल लेंगे। और इस पे थोड़ा-थोड़ा सूखा आटा डालकर इसे हल्के हाथों से अच्छे से बेल लेंगे।
फ्रेंड्स, हमें परांठों को पहले ही एक साथ इसी तरह बेल लेना है, जिससे कि जो प्याज है हमारे वो ज़्यादा पानी न छोड़े। तो गाइस, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे दूसरा परांठा बनाकर भी रेडी कर लिया है। इसमें थोड़े-थोड़े जो ये प्याज दिख रहे हैं वो बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं, क्योंकि मैंने इसे थोड़ा पतला बेला है, ज़्यादा मोटा नहीं रखा। और यहाँ पर मैंने गैस पर एक तवा पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। और अभी हम इस पे डाल देते हैं परांठा और इसे अच्छे से सेक लेते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप परांठे बनाएं तो आप तवा लोहे का ही यूज़ कीजिएगा, उससे परांठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो मैं परांठे सेक रही हूँ देसी घी से, क्योंकि मुझे देसी घी के परांठे ही अच्छे लगते हैं।
लेकिन जिस दिन मैं घी से परांठे सेकती हूँ तो बहुत तेज़ धुआँ निकलता है, जिससे कि मेरे पूरे घर में धुआँ ही धुआँ हो जाता है। तो बस इसी तरह से हम इसको दबा दबा कर बढ़िया सा करारा करारा सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि परांठा हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। इसी तरह हम बचे हुए परांठों को भी अच्छे से सेक लेते हैं। फ्रेंड्स, ये परांठे खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। आप इन्हें एक बार अपने घर में बनाकर ज़रूर ट्राई करना, ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं और इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। तो आप इन्हें बच्चों के टिफ़िन में या अपने हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं।
प्याज के ये परांठे गर्मियों में तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इन्हें ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी बनाकर खा सकते हैं।
आप इन परांठों को रायता, चटनी या दही किसी के साथ भी खा सकते हैं, ये बहुत अच्छे लगते हैं। तो गाइज़, अगर आपको मेरी ये प्याज की परांठों की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी न भूलें। Thank you so much, bye bye.